नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। मैं हूं आपका दोस्त, आपका होस्ट Shubhendra Chouhan. आप लोगों का स्वागत करता हूं geography के प्रीवियस ईयर के सेशन के अंदर, जहां पर हम लोग प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस के ऊपर चर्चा करेंगे geography से रिलेटेड, जिससे के बाद में आपको समझ में आएगा कि क्या अभी तक का ट्रेंड रहा है। इसके बाद में आपको समझ में आएगा कि किस तरीके से क्वेश्चन जो है वो पूछे जाते हैं, उन क्वेश्चन को कैसे क्रैक किया जाता है। इसके बाद में आपकी प्रैक्टिस होगी, साथ में आप किताबों के अंदर क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना है वो समझ पाओगे। इतना ही नहीं, कई बार क्या होता है प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस में से कई बार ऑप्शन ऐसे कैसे उठा के पूछ लिए जाते हैं, तो कई बार क्वेश्चन ऐसे कैसे पूछ लिए जाते हैं। इसलिए प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन आपकी प्रिपरेशन के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। तो शुरू करते हैं सेशन को, पर उसके पहले एक बार मेरे बारे में जान लो। मैं Shubhendra Chouhan हूं, बेस्ट टीचर अवार्ड विनर रह चुका हूं Unacademy के ऊपर। इतना ही नहीं, I am the most loved most viewed educator on Unacademy. इसके अलावा थाउजेंड्स ऑफ बच्चे अभी तक मेरे से मेंटरशिप ले चुके हैं, आप लोग भी मेरे साथ में जुड़ सकते हो। But the most important thing जिसके लिए मैं जाना चाहता हूं वो है इस प्रेस्टिजियस टीम की वजह से, pathfinder टीम, जहां पर इंडिया के टॉप एजुकेटर आप लोगों को यूपीएससी की तैयारी कराते हैं। अगर आप लोग हमारे क्रैश कोर्स के अंदर जुड़ना चाहते हो तो वो Unacademy चैनल के ऊपर शुरू हो चुका है, Unacademy platform के ऊपर शुरू हो चुका है, जिसकी कॉस्ट आपको 5599 पड़ने वाली है, जहां पर कंप्लीट सिलेबस हमारे द्वारा कवर कराया जा रहा है फॉर द प्रीलिम्स पर्सपेक्टिव। इतना ही नहीं दोस्तों, ये टीम प्रेस्टिजियस क्यों है? क्योंकि हमारे साथ में कई सारी स्टोरीज जुड़ी हुई हैं। Unacademy platform पे हम लोगों ने कई सारे टॉपर्स दिए हुए हैं। टॉप थर्ड, फोर्थ, सिक्स्थ रैंक जो है वो इस प्रेस्टिजियस टीम के द्वारा दी गई है। अगर आप लोग मेरे साथ में रेगुलर जुड़ना चाहते हो तो आप लोग SRC10 टेलीग्राम ग्रुप के ऊपर मेरे साथ में जुड़ सकते हो। मेरे क्लास की अपडेट पीपीटी पीडीएफ आपको यहाँ पे मिल जाती है। इसके अलावा अगर आप लोगों को चाहिए कि मेरे से वन ऑन वन मेंटरशिप मिले तो आप लोग Unacademy का Subscription लेते समय कोड यूज कर सकते हो SRC10, जिसके बाद में आप लोगों को मेरे द्वारा वन ऑन वन मेंटरशिप मिलेगी। ठीक है, SRC10 कोड मेरी पहचान है, मैं Unacademy platform के ऊपर SRC10 नाम से जाना जाता हूं। तो जब आप लोग SRC10 कोड का प्रयोग करते हो तो दोस्तों दिल मेरा भी धड़कता है। तो चलिए शुरू करते हैं इस सेशन को। तो चलिए अब देखते हैं सबसे पहले सवाल के ऊपर। सबसे पहला सवाल है region often mention in the news और उनकी कंट्री को सही मैच करना है, कौन सा सही मैच है ये बताना। एनाटोलिया टर्की में, दूसरा है अमहारा इथोपिया में, तीसरा केबो डेलगाडो स्पेन में, या कैटेलोनिया इटली में। इनमें से कौन सा ऑप्शन सही है वो आपको बताना है। कम ऑन, सिंपल है? नहीं, सिंपल तो नहीं है, हाँ, मैं भी कहूंगा सिंपल तो नहीं है। मतलब एकदम 100% श्योर आंसर लगा पाना during the exam is bit difficult for this question. ये 2022 का, 2022 के अंदर थोड़ा geography आड़ा टेढ़ा ही पूछा था उन्होंने। कम ऑन, आपको अपना आंसर जो है वो नीचे कमेंट के अंदर देना है, कमेंट करो। क्या एक पेयर सही है, दो पेयर सही है, तीन पेयर सही है, चारों पेयर सही है, बताओ।
कम ऑन दोस्तों, Anatolia Turkey, Amhara Ethiopia, Cabo Delgado Spain, Catalonia Italy. तो देखो एक क्वेश्चन तो हम लोगों ने पहले ही प्रीवियस ईयर के अंदर किया हुआ है। एक ऑप्शन अगर आप प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन थोड़े अच्छे से लगा के जाते हो तो आप यहां से ये ऑप्शन तो क्लेरिफाई कर सकते हो। कैटेलोनिया, कैटेलोनिया प्रीवियस ईयर के अंदर भी पूछा हुआ पॉइंट है, जिसका सही है स्पेन। कैटेलोनिया स्पेन में है, यहां पर इटली लिखा है, मतलब ये वाला तो गलत ही हो गया अपना, इसको अलग कर दो, ठीक है। मतलब फोर्थ तो हो ही नहीं सकता, चारों सही तो हो नहीं सकते, या तो एक सही है या दो सही है, तीन सही है, ठीक है। अब टर्की के अंदर आपने सुना होगा एनाटोलिया डेजर्ट भी है और प्लेटू भी है, पठार भी है, और काफी इंपॉर्टेंट है, मतलब कई बार हिस्ट्री वगैरह के अंदर भी एनाटोलिया पढ़ते हैं अपन, ठीक है। तो एनाटोलिया ये पता होता है जनरली, मतलब वन जो है वो सही है, ये पता है अपने को, मतलब ओनली वन टू थ्री ऐसा कोई बहुत ज्यादा अपन ने इसके अंदर कर नहीं लिया, ठीक है। इसके अलावा इथोपिया, इथोपिया के बारे में आपने पढ़ा होगा जब अपन ने स्पेन के बारे में पढ़ा था, ठीक है। तो उसी समय पे मैंने आपको बताया था इथोपिया के अंदर कि ये ओरोमिया है, तो ओरोमिया के जस्ट पास वाला रीजन अमहारा है, ठीक है। अमहारा रीजन है, मतलब इथोपिया से मैच करता है, अमहारा रीजन सही है, मतलब एक दो तो सही है। तीसरा केबो डेलगाडो, ये गलत है। ये गलत क्यों है? क्योंकि केबो डेलगाडो स्पेन में नहीं है, मोजाम्बिक में। यहां देखो आप, ये आपको ऊपर तंजानिया दिखा दे रहा है, मोजाम्बिक का नॉर्थ वाला रीजन जो है इसे हम लोग कहते हैं केबो डेलगाडो। इसका मतलब थर्ड ऑप्शन गलत हो जाता है, यानी कि one and two is right, यानी कि टू ओनली इज करेक्ट, ठीक है। इसके अंदर एलिमिनेशन बहुत अच्छा नहीं लग पाता है ओनली वन पे, ओनली टू पे, ओनली थ्री पे, ओनली फोर पे के अंदर, क्योंकि यूपीएससी ने तरीका निकाला इसलिए ताकि लोग एलिमिनेशन की टेक्निक ज्यादा यूज ना कर सकें। तो कुछ क्वेश्चन जिसके अंदर यूपीएससी चाहता है कि आप चीजों के अंदर कंफर्म रहें, उसके लिए ये चीज जो है वो की गई है, ठीक है। हालांकि कुछ हद तक लगाया जा सकता है कि चलो चौथा नहीं हो सकता, तीसरा नहीं हो सकता, दो हो सकते हैं, तो उनमें से क्या करें। इसके अलावा lake of West Africa dry हो चुके हैं, सूख चुके हैं और डेजर्ट बन चुके हैं, इनमें से वो कौन सा डेजर्ट है? विक्टोरिया, फेगुबिन, ओगुटा और लेक वोल्टा। कौन सा लेक है इनमें से जो सूख के डेजर्ट हो चुका है? लेक विक्टोरिया, फेगुबिन, ओगोटा या वोल्टा? कम ऑन, अफ्रीका का पूछा है इन्होंने।
विक्टोरिया कहाँ है वैसे? वर्ल्ड में देखें तो विक्टोरिया कहाँ मिलेगा? केनिया के इधर। सेकेंड लार्जेस्ट लेक कहलाता है फ्रेश वाटर में, अफ्रीका का लार्जेस्ट है। अफ्रीका का लार्जेस्ट अगर विक्टोरिया है तो विक्टोरिया फिर सूख के डेजर्ट कैसे हो सकता है, है ना? तो अफ्रीका के अंदर ये तो हट ही जाएगा, ये ऑप्शन तो सोचना ही मत। लेक वोल्टा घाना के इधर है, ये भी अच्छा बड़ा ही लेक है, तो इसको भी मत सोचो। अब जो दो लेक जनरली पता नहीं होते, एक ओगुटा भी पता ही होता जनरली, ठीक है, पर जो दो जनरली नहीं पता होते वो ये दो हैं। इनमें से फिफ्टी फिफ्टी का एलिमिनेशन लगा सकते हो, और नहीं भी लगा रहे हो तो फेगुबिन जो है वो is the right answer. Faguibine एक लेक है जो माली के अंदर है, ठीक है। यहां पर देखो आप, ये मैप देख पा रहे हो, यहाँ पे आपको फेगुबिन दिखेगा, ये माली के अंदर है और यहाँ पर नीचे आपको नाइजर नदी बहते हुए दिखाई देगी। ये नाइजर नदी जब उफान पे आती है ना, जस्ट अ सेकेंड, थोड़ा सा वायर गड़बड़ा रहा है कुछ, ठीक है, तो यहाँ पे आपको नाइजर नदी दिखाई दे रही है, ठीक है। नाइजर नदी जब उफान पे आती है तो कभी कभार ये फेगुबिन लेक जो है वो भर जाता है, अदरवाइज आज के समय पे डेजर्ट हो चुका है। एक समय ऐसा था जब ये फेगुबिन डेजर्ट, फेगुबिन लेक जो है वो one of the largest lake के अंदर अफ्रीका के अंदर देखा जाता था। धीरे धीरे करके प्रेसिपिटेशन इस सहारा रीजन के अंदर, साहिल रीजन के अंदर ना होने की वजह से ये फेगुबिन लेक जो है वो धीरे धीरे करके डेजर्ट बन चुका है। आप इसका डाटा देखो एक बार, 1974 के अंदर ये 590 स्क्वायर किलोमीटर का था, इतना बड़ा ये लेक था। 1980 से ये सूखना शुरू हुआ, प्रेसिपिटेशन कम होना शुरू हो गया, उसके बाद ड्राई लेक के अंदर कन्वर्ट हो गया। 1990s तक आते आते जितनी भी ट्रेडिशनल एक्टिविटी है, फिशरी वगैरह, वो सब गड़बड़ा गई, क्योंकि कभी पानी रहता कभी सूख जाता है ना। तो Faguibine lake is the right answer, यानी कि B is the right answer, ठीक है। अगला ये वाला क्वेश्चन भी 2022 का ही है। गैंडीकोटा कैनियन साउथ इंडिया के अंदर कहां क्रिएटेड है, किस नदी पे क्रिएटेड है? आपके ऑप्शन है कावेरी, मंजीरा, पेनार और तुंगभद्रा। सोशल मीडिया पे लगता है यूपीएससी काफी एक्टिव था इस समय, है ना। सोशल मीडिया पे थोड़ी सी इमेजेस वायरल हो रही थी उस समय।
कम ऑन, नीचे कमेंट करना है। मैं हट जाऊं क्या? ठीक है चलो देखते हैं अगला। देखो ये जो कैनियन है गैंडीकोटा, एक्चुअली में इंडिया के अंदर जनरली जो टूरिज्म है वो फोर्ट, एंशिएंट चीजें, बुद्धिस्ट मॉन्यूमेंट्स या पिलग्रिम, इन सारी चीजों के लिए बहुत फेमस है। पर नेचुरल चीजों में एक बहुत ही साइडलाइन कैनियन है जो अभी टूरिज्म को अट्रैक्ट कर रहा था, जिसका नाम था गैंडीकोटा कैनियन, जिसकी इमेजेस पिछली बार काफी देखने को मिल रही थी, जो ग्रैंड कैनियन ऑफ यूएसए से जैसा, मतलब ऐसा रेड कलर के सैंड स्टोन, रेड कलर के स्टोन जो है, क्ले जो है, वो आसपास देखने को मिल रही थी। ये यूएसए का है, ये इंडिया का है। तो उसे कंपेयर किया जा रहा था कि यार वह काफी खूबसूरत है, काफी लोग जो है यहाँ पे घूमने जा रहे थे, ठीक है। तो ये आंध्र प्रदेश के अंदर था, ठीक है। अब आंध्र प्रदेश के अंदर था तो इस कारण से ये पेनार नदी के किनारे होना चाहिए, है ना, सॉरी पेनार नदी के किनारे होना चाहिए, तुंगभद्रा, मंजीरा और कावेरी के आसपास नहीं, ठीक है। इसका मतलब सी इज द राइट आंसर, ठीक है। दोस्तों आज के लिए इतना ही रखते हैं। लेक्चर अच्छा लगा है तो लाइक करो, लेक्चर बहुत अच्छा लगा है तो SRC10 कमेंट करो। अगर आप लोग रेगुलर मेरे साथ में जुड़ना चाहते हो तो आप लोग SRC10 टेलीग्राम ग्रुप के ऊपर मेरे साथ में जुड़ सकते हो। मेरे क्लास की अपडेट, पीपीटी, पीडीएफ सब कुछ आपको यहाँ पे मिल जाता है। इसके अलावा अगर आप लोगों को Unacademy का Subscription लेना है तो आप SRC10 कोड का प्रयोग कर सकते हो, जिसके बाद में आप लोगों को मेरे द्वारा वन ऑन वन मेंटरशिप मिलेगी। Unacademy का Subscription लेने के बाद में आपको क्या बेनिफिट मिलेंगे, आप क्लास के अंदर डाउट पूछ सकते हो हाथ खड़ा करके आवाज के जरिए, ठीक है। लाइव सेशन होते हैं यहाँ पर, साथ में फ्लेक्सिबल कोर्स होते हैं। यहाँ पर अलग अलग एजुकेटर जो है पढ़ाते हैं, इंडिया के टॉप एजुकेटर आपको देखने को मिलेंगे, है ना। नोट्स जो है वो आपको Subscription के अंदर दिए जाते हैं कि 20 किताबें आपको दी जाती है।
कंप्लीट कवरेज आपको एक ही Subscription के अंदर मिलता है, आपको अलग अलग Subscription लेने की जरूरत नहीं पड़ती है, यानी कि सारे सब्जेक्ट आपको एक साथ पढ़ाए जाते हैं। लाइव मेंटरशिप दी जाती है, आपको अलग अलग मेंटर असाइन किए जाते हैं जो इन क्लास आपको मेंटरशिप देंगे। साथ में डेली आंसर राइटिंग प्रैक्टिस कराई जाती है, यानी कि आपकी कंप्लीट प्रिपरेशन जो है वो Unacademy द्वारा कराई जाती है। साथ में ही platform एक्सपीरियंस platform है, लगभग आठ साल से ये platform जो है वो पढ़ा रहा है बच्चों को, जिसके बाद में जो कमियां हैं उसको सुधार के अब आगे आ चुका है। इसको कमियों को सुधारने की जरूरत नहीं। इसके अलावा कई सारे platform है जो अभी नए नए बन रहे हैं, ठीक है, अभी उनको समय लगेगा अपने आप को एडजस्ट करने में, अपने लूपहोल्स को ठीक करने में, फिर उनको आगे बढ़ाने में, ठीक है। तो वो मतलब वो ठीक करेंगे, आपका रिजल्ट बिगड़ेगा, आपके पास में इतना समय नहीं है कि अपना रिजल्ट बिगाड़ो। तो एक रिलायबल platform को चूज करो, Unacademy को चूज करो। Unacademy के ऊपर बीस प्रतिशत तक के डिस्काउंट जो है वो अभी अवेलेबल है, अगर आप लोग कोड यूज करोगे SRC10 तो ठीक है। तो जाओ सब्सक्राइब करो, SRC10 code का प्रयोग करो। आज के लिए इतना ही दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।